आज के वीडियो में काली खांसी के बारे में संपूर्ण जानकारी, अर्थात काली खांसी क्या है,
किस रोगजनक से फैलती है?
ये कैसे फैलती है, इसके कारण क्या हैं, लक्षण, बचाव, रोकथाम और उपचार, सब कुछ पूरी डिटेल आपको समझाएंगे। पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। काली खांसी को कुकुर खांसी भी कहते हैं। कुकुर खांसी अंग्रेजी में Whooping cough कहा जाता है। ऊपिंग क्यों कहा जाता है? क्योंकि सांस लेते समय ऊप जैसी आवाज आती है, इसलिए अंग्रेजी में Whooping cough कहते हैं इसको। काली खांसी जीवाणु जनित रोग होता है, अर्थात bacterial disease होता है, बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी होती है
जो बोर्डटेला पर्टुसिस नामक जीवाणु से होती है। किस जीवाणु से? बोर्डटेला पर्टुसिस नामक जीवाणु से
काली खांसी हो जाती है। यह जीवाणु ग्रसनी या फैरिंक्स की कोशिकाओं को संक्रमित करता है। जो हमारी ग्रसनी है अथवा फैरिंक्स होती है उसकी कोशिकाओं को संक्रमित करता है, इन्फेक्टेड करता है। इस संक्रमण से गले में श्लेष्म या म्यूकस की गति रुक जाती है। या जो श्लेष्म होता है, म्यूकस होता है, उसकी गति रुक जाती है और खुश्की के कारण खांसी आने लगती है। जब वो रुक जाती है तो खुश्की होती है और खुश्की के कारण ही खांसी आने लगती है। धीरे धीरे श्वास लेने में कठिनाई होने लगती है, यानी धीरे धीरे करके हम सांस नहीं ले पाते हैं और उचित समय पर उपचार न मिलने से रोगी की मृत्यु हो जाती है। यह रोग प्रायः छः वर्ष से कम आयु के बच्चों में ही पाया जाता है। मतलब काली खांसी कम आयु के बच्चों में फैलने वाला संक्रामक रोग होता है, कम आयु के बच्चों में। और काली खांसी से बचने के लिए डीपीटी का टीका लगाया जाता है, डीपीटी का टीका। अगर इसके लक्षणों की बात करें कि काली खांसी के कौन-कौन से लक्षण होते हैं, तो जब ये जीवाणु संक्रमित करता है व्यक्ति को, यानी जीवाणु संक्रमण के सात से दस दिन के बाद ही इसके लक्षण विकसित होते हैं। मतलब जब काली खांसी के जीवाणु ने आप पर अटैक किया तो उसके लगभग सात से दस दिन के बाद ही इसके लक्षण दिखते हैं। इसके लक्षणों को तीन चरणों में बांटा गया है। पहले चरण में छींकना, आंखों से पानी आना, नाक बहना, भूख का कम होना, कम बुखार होना, रात के समय अधिक खांसना, मतलब खांसी रात के समय अधिक आती है। ये पहले चरण में होता है, लगभग एक से दो सप्ताह तक पहला चरण आप मान सकते हैं। फिर दूसरे चरण में दो से चार सप्ताह मान सकते हैं दूसरे चरण का समय। तो दूसरे चरण में लगातार खांसना और सांस लेते समय भौंकने जैसी आवाज आना, उल्टी करना, थकान महसूस होना, मतलब दूसरे चरण में खांसी के दौरे पड़ते हैं, थोड़ी थोड़ी देर पर दौरे पड़ते हैं, अनियंत्रित खांसी आने लगती है, उल्टी होने लगती है। और फिर तीसरे चरण में थोड़ा सा सुधार होता है और तीसरे चरण लगभग में मानकर चलिए आपकी चार सप्ताह के बाद प्रारंभ होता है तीसरा चरण। तो तीसरे चरण में सुधार होना प्रारंभ होता है, इसमें खांसना कम हो जाता है, उल्टी कम हो जाती है, यानी खांसी की जो तीव्रता है वो कम हो जाती है, आघात धीरे धीरे कम होने लगता है, उल्टी कम हो जाती है और भूख सामान्य होने लगती है।